Hello friend, DK Maurya Classes सभी दोस्तों को हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं साइंस का ये सेकंड चैप्टर है। ये यहाँ पे अम्ल और क्षार के बारे में यहाँ पे हम पूरा ये सेकंड चैप्टर है, यहाँ पे इसके बारे में पूरी डिटेल बात करेंगे। यह आज इसका चैप्टर समाप्त करेंगे और यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे एक नोट्स देंगे। आप लोग जैसे एग्जाम में यहाँ पे सिलेबस अकॉर्डिंग आप लोग तैयार तैयारी करने में आसानी होगी। आप लोग यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट यहाँ दिया हुआ है, इसी के अकॉर्डिंग अगर तैयारी करते हैं आप लोग अच्छे खासे नंबर को स्कोर कर सकते हैं। चलते हैं टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे जो पहला पॉइंट आता है, यहाँ पे अम्ल और क्षार, अम्ल और क्षार की बात कर रहा है। यहाँ पे अम्ल और क्षार, अम्ल, अम्ल का क्या होता है? स्वाद खट्टा होता है। अम्ल का स्वाद क्या होता है? खट्टा होता है। और ये क्षार का स्वाद क्या होता है? कड़वा होता है। और यहाँ पे अम्ल क्या करता है? नीले लिटमस पेपर क्या करता है? लाल कर देता है। जो अम्ल होता है नीले लिटमस पेपर क्या करता है? लाल कर देता है। और लाल लिटमस पेपर क्या करता है? नीला कर देता है। लाल लिटमस पेपर क्या करता है? नीला कर देता है। ये जलीय विलयन में क्या देता है? अम्ल एच प्लस आयन देता है। और क्षार जलीय विलयन में क्या देता है? ओ एच आयन देता है। यहाँ पे जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करना, और यहाँ पे जलीय विद्युत में जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करता है यहाँ पे। और यहाँ पे जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित न करना है, ये क्या है? क्षार के लक्षण होते हैं। यहाँ पे इसके बारे में बात कर लेते हैं। अम्ल के भौतिक गुण, अम्ल और क्षार और लवण के यहाँ पे क्या क्या यहाँ पे गुण होते हैं। यहाँ पे अम्ल के भौतिक गुण के बारे में यहाँ पे अध्ययन किया जाता है। अम्ल के भौतिक गुण, क्षार के भौतिक गुण, यहाँ पे अम्ल के रासायनिक गुण, अम्ल के क्षार के यहाँ पे रासायनिक गुण, इसके बारे में यहाँ पे दिया गया पॉइंट टू पॉइंट। यहाँ पे यहाँ पे दिया धातु के साथ अपक्रिया करके एच टू निष्कासित करना, क्षार के साथ अपक्रिया करके एच टू मुक्त करना, यहाँ पे इसके गुण होते हैं। यहाँ पे धातु कार्बोनेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अपक्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड निष्कासित करता है यहाँ पे, जबकि क्षार अम्लीय ऑक्साइड के साथ अपक्रिया करके लवण बनाता है। यहाँ कुछ धातु ऑक्साइड अम्ल के साथ अपक्रिया करके लवण और जल बनाना। यहाँ पे क्षार, अम्ल, क्षार और लवण पीएच स्केल के आधार पर वर्गीकरण करना, यहाँ पे इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे अब चलते हैं पहला टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। अम्ल के बारे में यहाँ पे पूरी डिटेल में बात करते हैं। अम्ल क्या होता है, आप लोग कैसे पॉइंट को यहाँ पे बनाना है। आप लोग जैसे आप लोग एग्जाम में अम्ल यहाँ पे आप लोग हेडिंग डाले, यहाँ पे आप लोग क्या देखें, अम्ल की उत्पत्ति कहाँ से हुई पहले बार, वहाँ पॉइंट टू पॉइंट आप लोग ये यदि बोर्ड एग्जाम लिखते हैं ना, आपके अच्छे खासे आपको नंबर स्कोर होंगे, एक भी नंबर नहीं कटेगा। यदि आप इन पॉइंटों का अगर ध्यान देते हैं पूरे पूरे नंबर आप लोग स्कोर करेंगे। यहाँ पहले यहाँ पॉइंट में लिखना है आप लोगों को उत्पत्ति, उत्पत्ति कहाँ से हुई, जो यहाँ पे अम्ल होता है उसकी इसकी उत्पत्ति अम्ल की को अंग्रेजी में एसिड कहते हैं। अम्ल को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? एसिड कहते हैं, जो लैटिन भाषा शब्द एसिड से बना हुआ है। इन पॉइंटों का आप लोग ध्यान देना है। स्वाद, इसके बाद में इसका बात करते हैं स्वाद के बारे में। अम्ल का स्वाद क्या होता है? खट्टे होते हैं, जैसे नींबू, संतरा, इमली आदि।
अब इसके बाद करते हैं लिटमस पेपर के। इसमें लिटमस पेपर का क्या मायने है यहाँ पे? अम्ल लिटमस पेपर क्या करता है? लाल कर देता है। अम्ल क्या करता है? नीले लिटमस पेपर को क्या करता है? लाल कर देता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। विलायक क्षमता क्या होती है इसकी? अम्ल की विलायक क्षमता क्या होती है? उच्च होती है। जो अम्ल होता है यहाँ पे इसकी विलायक क्षमता क्या होती है? उच्च होती है। ये जलीय विलयन में एच प्लस आयन देते हैं। अब इसके बात कर लेते हैं उदाहरण की। यहाँ पे इसके उदाहरण बात कर लेते हैं। हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल जिसे कहते हैं, इसका उपयोग कहाँ पे होता है? अनेक अनेक उद्योग में बॉयलर बॉयलर को अंदर साफ करने में, सिंक व सैनिटाइजिंग में साफ करने में इसका काम आता है। एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का यहाँ पे काम आता है। उसके उदाहरण साथ साथ उसका हम यूज भी बता दे रहे हैं कहाँ पे इसका यूज होगा। सल्फ्यूरिक अम्ल की बात कर लेते हैं तो सल्फ्यूरिक अम्ल का जो सूत्र होता है क्या होता है? H two S O four होता है। इसका उपयोग कहाँ पे होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का सेल में होता है, कार में होता है, बैटरी तथा उद्योगों में काम आता है। सल्फ्यूरिक अम्ल अम्ल को अम्लों का राजा कहते हैं। सल्फ्यूरिक अम्ल को अम्लों का राजा भी कहते हैं। यहाँ पे इस पॉइंट पे बताया गया। नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? एच एन ओ थ्री होता है। इसका उपयोग उर्वरक बनाने व सोने के गहनों को साफ करने के काम में आता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। एस्टिक अम्ल के बारे में यहाँ पे बताया गया। C S three C W S सिरके के रूप में खाद्य पदार्थों को अचार आदि को संरक्षित करने में, लकड़ी फर्नीचर आदि को साफ करने में एस्टिक अम्ल का यूज किया जाता है। अब इसे भी आप लोग को क्षार के बारे में यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे लिखा हो गया। important टॉपिक है क्षार। क्षार के बारे में देख लेते हैं, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसके बारे में पहले यहाँ पे लिखना हुआ। उत्पत्ति का आधार, क्षार की उत्पत्ति उत्पत्ति एल्कली शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है पौधे की राख। यहाँ पे इसके बताया, इसके बारे में बताया गया है। स्वाद, स्वाद में इसका जो क्षार होता है इसका स्वाद कैसा होता है, यह स्वाद में क्या होता है? कड़वा होता है। उदाहरण के रूप में नीम, बेकिंग सोडा, ये इसके उदाहरण हैं। लिटमस पेपर पे इसका क्या होता है? क्षार लाल लिटमस पेपर क्या करता है? नीला कर देता है। ये स्पर्श में साबुन जैसा व्यवहार दिखाते हैं, ये ये क्षार होते हैं। विलायक क्षमता यहाँ पे इसकी कैसी होती है? क्षार की विलायक क्षमता क्या होती है? निम्न होती है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। ये जलीय विलयन में ओ एच आयन देते हैं। क्षार, क्षार में घुल, आग, क्षार में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं। यहाँ पे इसके बारे में यहाँ बताया गया। इसके उदाहरण में देख लेते हैं। Sodium, sodium hydroxide, sodium hydroxide यहाँ पे एन ए ओ एच क्या होता है? प्रबल क्षारक के रूप में होता है। अगला यहाँ पे उदाहरण है, यहाँ पे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के ओ एच, ये क्या होता है? प्रबल क्षारक के रूप में होता है। यहाँ पे ammonia hydroxide N H four O H, यहाँ पे खाद्य उर्वरक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है उदाहरण के रूप में। अगला यहाँ पे इसी पॉइंट में है calcium hydroxide C A O H का होल्ट वाइज, यह मिट्टी की अम्लता को दूर करने में किया जाता है।
कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या करता है? सी ए ओ एच मिट्टी की अम्लीयता को दूर करने में इसका किया जाता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग। अब बात कर लेते हैं अम्ल और क्षार में क्या अंतर है। अम्ल और क्षार में क्या अंतर है। पहले पॉइंट में बात कर ले, अम्ल का क्या होता है? अम्ल के स्वाद में क्या होता है? प्राय खट्टे होते हैं। अम्ल क्या होता है? प्राय स्वाद में क्या होते हैं? खट्टे होते हैं। जबकि क्षार क्या होता है? यह स्वाद में कड़वे होते हैं। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। दूसरे पॉइंट में यहाँ बताया गया है, जल जल जली विलयन में एच प्लस आयन देते हैं। अम्ल क्या होता है? जली विलयन में एच प्लस आयन देते हैं। क्षार जली विलयन में ओ एच आयन देते हैं। तीसरे पॉइंट में यहाँ बताया गया, अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल रंग में परिवर्तित कर देता है। अम्ल नीले लिटमस पत्र को क्या करता है? लाल रंग में परिवर्तित कर देता है। क्षार लाल लिटमस पेपर को क्या करता है? नीले रंग में परिवर्तित कर देता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। इसके उदाहरण क्या है अम्ल का? H C L, H two S four, H N O three, C S three, C W S, ये क्या है? अम्ल के एसिड के उदाहरण है यहाँ पे। क्षार के उदाहरण क्या है? N A O H, K O H, C O H का होल टच हुआ N H four O H, ये क्या है? क्षार के उदाहरण है यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं सूचक क्या है। सूचक, सूचक की परिभाषा क्या है यहाँ पे? सूचक, सूचक का शाब्दिक अर्थ होता है सूचना देने वाला। यहाँ पे सूचक का शाब्दिक अर्थ होता है, इसका सामान्य अर्थ होता है सूचना देने वाला। कैस-, कैसी सूचना है यहाँ परिभाषा के रूप में बताया गया। वे पदार्थ जो विलयन में अम्ल और क्षार की उपस्थिति का पता लगाते हैं, वे पदार्थ जो विलयन में अम्ल या क्षार की उपस्थिति का पता लगाते हैं उसे क्या कहते हैं? सूचक। सूचक कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। कौन कौन से? प्राकृतिक सूचक और संश्लेषित, संश्लेषित या कृत्रिम सूचक। इसके बारे में भी देख लेते हैं। सूचक के प्रकार, सूचक के प्रकार, प्राकृतिक सूचक, सूचक के नाम कौन कौन से होते हैं? लिटमस पत्र, लाल पत्ता गोभी, हल्दी। यहाँ पे रंग में परिवर्तन कैसा होगा? अम्ल के साथ में इसका क्या होगा? लिटमस होगा, लाल होगा। और लाल पत्ता गोभी क्या होगा? लाल होगा। हल्दी क्या होगा? कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्षार के साथ में रंग परिवर्तन क्या होगा? यह नीला होगा। लाल पत्ता गोभी क्या हो जाएगा? यहाँ पे हरा हो जाएगा। और यहाँ पे हल्दी में क्या होगा? लाल हो जाएगा। यहाँ पे कृत्रिम सूचक में क्या हो जाएगा? मेथिल ऑरेंज का क्या हो जाएगा? अम्ल के साथ में लाल हो जाएगा। और यहाँ पे क्षार में क्या हो जाएगा? पीला हो जाएगा। और फिनाप्थलीन क्या हो जाएगा? यहाँ पे अम्ल के साथ में रंगहीन हो जाएगा। और क्षार के साथ में क्या हो जाएगा? गुलाबी हो जाएगा। गंधी यहाँ पे सूचक में देखते हैं, प्याज के रस का यहाँ पे देख लेते हैं, अम्ल के साथ में तीक्ष्ण गंध देगा यहाँ पे। और यहाँ पे क्षार के साथ में रंग परिवर्तन क्या होगा? कोई गंध नहीं होगी यहाँ पे, गंध में परिवर्तन भी देखने को मिलेगा यहाँ पे। और वेनिला का रस और अम्ल के साथ में यहाँ पे देखते हैं गंध में परिवर्तन कैसा होगा? समान गंध रहता है यहाँ पे, यहाँ पे कोई गंध नहीं रहता, यहाँ पे क्षार में गंध नहीं रहता कोई। लौंग का रस, इसमें यहाँ पे गंध में परिवर्तन कैसा होता है? समान गंध रहती है। और इसमें क्या होता है? क्षार में गंध में परिवर्तन, कोई गंध नहीं होती। इसके बारे में यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट बताया गया। लिटमस के बारे में देख लेते हैं। लिटमस क्या है? लिटमस बैंग, लिटमस विलयन बैंगनी रंग का रंजक होता है। लिटमस विलयन बैंगनी रंग का रंजक होता है जो थैलोफाइट समूह के लीचेन पौधे से निकलता है। यहाँ पे थैलाफाइट समूह के लीचेन पौधे से निकाला जाता है, इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। सहसूचक ये क्या होता है? वे पदार्थ जो अपने रंग में परिवर्तन कर दूसरे पदार्थों को अम्ल, अम्ल, अम्लीय या क्षारीय की व्यवहार करते हैं वे क्या कहलाएंगे? सहसूचक कहा जाता है। सहसूचक के प्रकार वैसे जो सूचक बहुत प्रकार के होते हैं, परंतु इनके प्रकार इस, इस प्रकार हैं, जैसे प्राकृतिक सहसूचक। और यहाँ प्राकृतिक सहसूचक में यहाँ बताया गया वे सूचक जो प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त होते हैं उसे प्राकृतिक सहसूचक कहलाते हैं, जैसे लिटमस, हल्दी, चाइना रोज, लाल गोभी आदि। ये क्या है? प्राकृतिक सहसूचक है यहाँ पे, इसके बारे में यहाँ पे बताया गया। अब बात कर ले लिटमस क्या है। यहाँ पे लिटमस विलयन, विलयन बैंगनी रंग का रंजक होता है जो थैलाफाइट समूह के लाइकेन के पौधे से निकाला जाता है। लिटमस विलयन जब, जब ना तो अम्लीय होता है ना कि क्षारीय होता है तो इसका रंग क्या होता है? बैंगनी होता है। जब विलयन ना तो अम्लीय होगा ना तो क्षारीय होगा तो इसका रंग क्या होगा? यहाँ पे बैंगनी होगा। यहाँ पे लिटमस पत्र के दो रंग होते हैं। लिटमस पत्र दो रंगों का होता है, कौन कौन सा होता है? नीला एवं लाल। अम्ल नीले लिटमस पत्र क्या कर देता है? लाल कर देता है। अम्ल क्या करता है? जो लिटमस पत्र होता है कौन कौन सा होता है? नीला और लाल होता है। यहाँ पे क्या करता है? अम्ल नीले लिटमस पत्र क्या करता है? लाल कर देता है, जबकि क्षार लिटमस पत्र क्या करता है? नीला कर देता है। क्षार क्या करता है? नीला करता है और अम्ल क्या करता है? उसे लाल कर देता है। अम्ल लाल लिटमस पेपर को क्या करता है? अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है, जबकि क्या करता है ये क्षार, क्षार लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। ये उसके विपरीत होते हैं। हल यहाँ पे उसके उदाहरण दिए संश्लेषित सूचक, यहाँ गंधे सूचक, आप लोग यहाँ से इसको देख सकते हैं। आप लोग पॉइंट पॉइंट यहाँ पे, क्योंकि लंबा वीडियो हो जाएगा, इसे हम यहाँ पे शॉर्टकट में कवर करेंगे क्योंकि अभी लंबा लंबा चैप्टर है ये। सर्व सार्वत्रिक सूचक यहाँ पे इसको आप लोग देख लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं अम्ल व क्षारों के रासायनिक गुण के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे इसको भी कवर कर लेते हैं। अम्ल व क्षारों के रासायनिक गुण, अम्ल की धातु के साथ अपक्रिया, अम्ल की धातु के साथ अपक्रिया क्या है यहाँ पे? अम्ल धातु से अपक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देता है। यही कारण है कि खट्टे अम्लीय पदार्थ में धातु बर्तनों में नहीं रखे जाते। यहाँ पे अम्ल धातु से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस देते हैं। यही कारण है कि खट्टे पदार्थ खट्टे खट्टे अम्लीय खट इस यही कारण है कि खट्टे अम्लीय पदार्थ धातु बर्तनों में ही में ही नहीं रखे जाते, जैसे पीतल के बर्तन में दही नहीं रखा जाता यहाँ पे। अब कारण क्या है, इसके कारण को भी देख लेते हैं। पीतल जो कि एक धातु है, खट्टे पदार्थ जैसे दही की क्रिया करने पर विषैला लवण का निर्माण होता है, जो मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक पदार्थ है। यहाँ पे यहाँ पे मानव के स्वास्थ्य के लिए क्या है, हानिकारक पदार्थ है। यहाँ पे यहाँ पे उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे धातु से अपक्रिया यहाँ पे उदाहरण में यहाँ पे पूरा दिया गया। साबुन का यहाँ पे विलयन है और यहाँ पे क्या होता है, हाइड्रोजन गैस के बुलबुले हैं यहाँ पे उड़ रहे हैं। यहाँ क्या प्रवाह नली है, यह क्या हो जाएंगे यहाँ पे, ये नीचे क्या है, साबुन का विलयन है यहाँ पे, ऊपर क्या हो गया, जो ये बुलबुले उठ रहे हैं ऊपर क्या हाइड्रोजन से भरे हुए साबुन के बुलबुले हैं यहाँ पे। और ये मोमबत्ती के साथ जब ये जलाया जाता है तो फट फट ध्वनि के साथ हाइड्रोजन गैस का दहन होता है यहाँ पे। यहाँ पे इसको देख लेते हैं। अम्ल के साथ यहाँ पे अपक्रिया कैसे करता है इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे अम्ल और ये क्षार दिया हुआ है, अम्ल और धातु, अम्ल और धातु मिलकर क्या बनाते हैं, लवण बनाते हैं। और यहाँ पे क्या कहता है, लवण और हाइड्रोजन बनाएंगे यहाँ पे। यहाँ क्षार और धातु मिलकर क्या बनाएंगे यहाँ पे, लवण और हाइड्रोजन बनाएंगे यहाँ पे। यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे धातु के धातु की क्षार के साथ अपक्रिया करके लवण हाइड्रोजन गैस ही बनाती है, परंतु सभी धातुओं के क्षारों के साथ अपक्रिया करके एच टू गैस नहीं बनाती है। यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे पॉप टेस्ट, यहाँ पे इसके बारे में देख लेते हैं। पॉप टेस्ट, जब किसी रासायनिक अपक्रिया परख नली से गैस निकलती है तो उसके पास जलती हुई मोमबत्ती ले जाने पर फटफट की ध्वनि उत्पन्न होती है, उसे पॉप टेस्ट कहा जाता है। अतः निकलने वाली गैस हाइड्रोजन है। यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे धात अम्ल की धातु ऑक्साइड से अपक्रिया एक हमने यहाँ बता दिया, इन सब पॉइंटों को आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा। और यहाँ पे क्योंकि लंबा वीडियो हो जाएगा, अभी बात कर लेते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं। उभयधर्मी ऑक्साइड ये भी important पॉइंट है। उभयधर्मी ऑक्साइड ऐसे धातु ऑक्साइड जो अम्लीय क्षारीय दोनों प्रवृत्ति को दर्शाते हैं उसे उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। उभयधर्मी ऑक्साइड क्या है, ऐसे धातु जो ऐसे धातु ऑक्साइड जो अम्लीय व क्षारीय दोनों प्रवृत्ति के, के दर्शाते हैं उसे क्या कहेंगे, उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। जैसे zinc oxide, beryllium oxide, aluminium oxide, ये सब क्या है, उभयधर्मी ऑक्साइड है। यहाँ पे इसके बारे में यहाँ पे बताया गया। अम्ल की धातु कार्बोनेट के साथ अपक्रिया, अम्ल की धातु कार्बोनेट से अपक्रिया, अम्ल धातु कार्बोनेट से अपक्रिया करके लवण जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस देते हैं। यहाँ पे इसको एक इसका चित्र भी है, धातु कार्बोनेट और धातु कार्बोनेट से अपक्रिया, यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है। आप लोग यहाँ पे इसको देख सकते हैं। यहाँ पे कोई यहाँ पे बीकर है, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस लिया जाता है, उसके हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ यहाँ पे जब क्रिया कराया जाता है हमें क्या मिलता है, यहाँ पे स्टैंड है, यहाँ पे इसको यहाँ पे जब गर्म करते हैं यहाँ पे तो क्या होता है, यहाँ पे यहाँ पे निकास नली है, यहाँ पे परख नली है, यहाँ पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे विलयन प्राप्त होगा यहाँ पे। और यहाँ पे दिया हुआ अम्ल और क्षार के साथ क्या अभिक्रिया करेगा, यहाँ पे कोई अभिक्रिया नहीं है यहाँ पे। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया अम्ल और यहाँ धातु कार्बोनेट के साथ क्रिया करना हमें क्या मिलता है, लवण और कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड प्लस जल का निर्माण होता है। चूने का पानी का टेस्ट यहाँ पे कैसे हो, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड क्रिया करना हमें क्या मिलता है, कैल्शियम कार्बोनेट और जल के रूप में हमें प्राप्त होता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। जल का विलयशील, यहाँ पे हम बात कर लेते हैं अगला पॉइंट में, important टॉपिक है।
अम्ल व क्षार में समानता क्या है? amla aur chhar में समानता क्या है? हम ए, हम एक प्रयोग के द्वारा अम्ल व क्षार की समानता का अध्ययन करते हैं। जैसे प्रयोग में glucose, alcohol, H C L, N O H के विलयन में लेते हैं लेते हैं। एक कॉर्क पर दो कील कीले लगाकर कॉर्क में सौ एम एल बीकर में रख देते हैं। इन दोनों कीलों में छः बोल्ट की बैटरी के दोनों सिरों के साथ बल्ब की कुंजी के माध्यम से जोड़ देते हैं। अब इस बीकर में थोड़ा सा तनु या सी एल डालकर विद्युत धारा क्या करते हैं, प्रवाहित करते हैं। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। ये क्या है, यहाँ पे कील है, यहाँ पे तनुकृत, यहाँ पे अम्लीय विलयन है, रबर का कॉर्क है, यहाँ पे ये क्या है, बीकर है, यहाँ पे यहाँ पे स्विच है, यहाँ पे ऊपर बल्ब है और यहाँ बोल्ट की बैटरी है। यहाँ पे इसका क्या निष्कर्ष निकलता है, यहाँ पे इसके बारे में पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे नीचे कवर किया गया। निष्कर्ष में पहला आता है यहाँ पॉइंट में ग्लूकोज के विलयन में बल्ब नहीं जलता, ग्लूकोज के विलयन में बल्ब नहीं जलता है। दूसरे विलयन में बताया गया विलयन एल्कोहल, एल्कोहल के विलयन में बल्ब नहीं जलता, एल्कोहल के विलयन में बल्ब नहीं जलता। थर्ड यहाँ पे टॉपिक है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के विलयन में बल्ब जलता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के विलयन में बल्ब जलता है। चौथा पॉइंट है हाई सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में बल्ब जलता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में बल्ब जलता है। यहाँ पे अतः हम देख सकते हैं, अतः हम देखते हैं कि ग्लूकोज व एल्कोहल विद्युत चालन नहीं करते हैं तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के विलयन में एच प्लस आयन उत्पन्न होता है तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में ओ एच आयन उत्पन्न होता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। आर्न आर्निहम आर्निहस सिद्धांत क्या है, इसके बारे में यहाँ पे बताना। आर्निहस आर्निहस संकल्पना अम्ल व क्षार की परिभाषा सर्वप्रथम अठारह सौ चौरासी ईस्वी आर्निहस ने इस प्रकार दी। अम्ल अम्ल के बारे में यहाँ पहले बताया था। वे पदार्थ जो जलीय विलयन में अपघटित होकर हाइड्रोजन आयन देते हैं उसे अम्ल कहते हैं। वे पदार्थ जो जलीय विलयन में अपघटित होकर हाइड्रोजन आयन देते हैं अम्ल कहलाते हैं। यहाँ पे क्या होगा, जल की उपस्थिति में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को hydrogen ion H plus ion उत्पन्न होते हैं। जल की अनुपस्थिति में एच सी एल अणुओं से एच प्लस आयन पृथक नहीं हो सकते। यहाँ पे इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे आप लोग इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं। अब इसके यहाँ पे नीचे क्षार के बारे में बताया गया है। क्षार कैसे यहाँ पे वे पर क्षार के बारे में देख सकते हैं। यहाँ पे वे पदार्थ जो वे पदार्थ जलीय विलयन में अपघटित होकर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं उसे क्षार कहते हैं। किसी क्षारक को जल में मिलाने पर हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पे मिलेगा। अम्ल व क्षार के जल के विलय, यहाँ पे इसके बारे में यहाँ बताया। अम्ल व क्षार जल में क्या है, विलय है। यहाँ पे यदि आप लोग हमारा क्लास लेना चाहते हैं, ऑनलाइन क्लास लेना, शाम के टाइम सात बजे से लेकर आठ बजे तक class 10th के लिए यहाँ पे मैथ और साइंस के लिए यहाँ पे हम तैयारी करा रहे हैं। और आप लोग जो बेसिक यहाँ टॉपिक है वो भी हम कवर कर रहे हैं। यदि आप लोग किसी सब्जेक्ट का नोट्स नहीं है, सिलेबस नहीं है और यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे मॉडल पेपर नहीं है, या आप हम लोग कमेंट कर सकते हैं। आप लोगों को सारे यहाँ पे यहाँ पे आप लोग को मटेरियल मिल जाएंगे। आप लोग इस एग्जाम स्टडी से जो टॉपिक है यहाँ पे आप लोग सारे पॉइंट यहाँ पे मिल जाएंगे। आप लोग अगर जुड़ना चाहते हैं शाम को सात बजे से आठ बजे तक हमारे हमारे क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। तनु विलयन में जल की मात्रा अधिक होती है, विलयन में जल की मात्रा क्या होती है? अधिक होती है, उसे क्या कहते हैं? तनु कहते हैं। विलयन में, में जल की अधिक मात्रा क्या कहते हैं? उसे तनु कहते हैं। सांद्र किसे कहते हैं? विलयन में जल की मात्रा कम होती है, विलयन में जल की मात्रा कम होती है उसे सांद्र कहते हैं। तनुकरण किसे कहते हैं? अम्ल व क्षार, अम्ल या क्षार को जल मिलाने पर, पर आयन की सांद्रता प्रति इकाई आयन में कमी आ जाती है, उसे क्या कहते हैं? तनुकरण कहते हैं। प्रबल अम्ल क्या होता है? वे पदार्थ जो जलीय विलयन में एच प्लस आयन की अधिक मात्रा देते हैं उसे प्रबल अम्ल कहा जाता है, जैसे H C L, H two S four, H N O three. यहाँ पे इसके टॉपिक हैं। यहाँ पे दुर्बल अम्ल, वे पदार्थ जो जलीय विलयन में एच प्लस आयन कम मात्रा में देते हैं उसे दुर्बल अम्ल कहा जाता है। उदाहरण के लिए C S C W H, यहाँ पे क्या है? दुर्बल अम्ल है। प्रबल क्षार क्या होता है यहाँ पे इसके बारे में बताया गया। वे पदार्थ जो ज-, जलीय में ओ एच आयन की अधिक मात्रा देते हैं उसे क्या कहते हैं? प्रबल क्षार कहते हैं। यहाँ पे जैसे N O H, K O H, यहाँ पे क्या है? प्रबल क्षार है। दुर्बल क्षार क्या होता है? वे पदार्थ जो जलीय विलयन में ओ एच आयन की मात्रा, मात्रा देते हैं उसे क्या कहते हैं? दुर्बल क्षार कहते हैं। यानी एच फोर ओ एच, यहाँ मैग्नीशियम ऑक्साइड, यहाँ पे क्या है? Magnesium hydroxide, M G O H का होल ट्वाइस, सी ओ एच का होल ट्वाइस, यहाँ पे क्या है? दुर्बल क्षार के यहाँ पे उदाहरण दिया है। अब बात कर लेते हैं अम्लराज। अम्लराज क्या होता है? एच सी एल के यहाँ पे तीन अणु, एच एन ओ थ्री के यहाँ पे अणु हैं। यहाँ पे इसका जो रेशियो रहेगा, इसका उपयोग कहाँ होता है? सोना एवं प्लेटिनम जैसी महंगी धातुओं को गलाने में इसका किया जाता है। यहाँ पे इसका उपयोग जलीय विलयन में इनका जो रेशियो होता है एच सी एल और ना-, नाइट्रिक अम्ल का या अम्लराज में इनका रेशियो क्या होता है? थ्री अनुपात वन का रेशियो होता है। इसका उपयोग सोना और प्लेटिनम जैसी महंगी वस्तुओं को गलाने में किया जाता है। जलीय विलयन में अम्ल या क्षारक क्या होता है? जलीय विलयन में अम्ल और क्षारक क्या होता है? जब एक परखनली, जब एक परखनली में सोडियम क्लोराइड यानी सी एल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल एच टू एस फोर की परस्पर क्रिया कराते हैं तो हमें हाइड्रोक्लोरिक एच सी एल गैस बनाते हैं। इस परखनली के दो प्रकार परीक्षण किए जाते हैं। यहाँ पे पहला कौन सा है परीक्षण? शुष्क लिटमस पत्र को ले जाने पर उसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता। शुष्क लिटमस पत्र को ले जाने पर उसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता। आर्द्र नीले लिटमस पत्र को ले जाने में उसका रंग क्या होता है? परिवर्तित हो जाता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे यहाँ पे दो बीकर लिए गए हैं, इसके बारे में यहाँ पे अलग-अलग पॉइंट यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे एक परख नली है, क्या है? एक परख नली है यहाँ पे, एक ये है, एक ये है। यहाँ पे क्या है? परख नली के सोडियम क्लोराइड है यहाँ पे। इस परख नली में क्या है? कैल्शियम क्लोराइड है यहाँ पे वाली रक्षक नली। यहाँ पे क्या है? परख नली को यहाँ पे एच टू एस फोर है। यहाँ पे जब ये निकास नली के वर्ग में यहाँ पे आर्द्र लिटमस पत्र को यहाँ पे उसके परख नली जो ये धुआं निकलता है उसके यहाँ पे चेक किया गया। अब यहाँ पे कैसे निष्कर्ष इसका देख लेते हैं। अम्ल व क्षारक परस्पर कैसे अपक्रिया करते हैं इसके बारे में देख लेते हैं।
अम्ल व क्षार परस्पर क्रिया करके लवण व जल का निर्माण करते हैं, उसे क्या कहते हैं? उदासीनीकरण अपक्रिया कहते हैं। अम्ल और क्षार परस्पर अपक्रिया करके लवण व जल का निर्माण करते हैं, उसे क्या कहते हैं? उदासीनीकरण अपक्रिया कहते हैं। अम्ल व क्षार एक दूसरे से समस्त गुणों को नष्ट कर देते हैं, उसे क्या कहते हैं? उदासीन कहते हैं। अम्ल व क्षार एक दूसरे के समस्त गुणों को नष्ट कर देते हैं, उदासीन कहलाते हैं। अम्ल व क्षार, अम्ल व क्षार एक दूसरे के समस्त गुणों को नष्ट कर देते हैं। अम्ल व क्षार समस्त गुणों को नष्ट कर देते हैं, वो क्या कहलाते हैं? उदासीन। जैसे अम्ल और क्षार, लवण और जल, यहाँ के H C L N O H के साथ क्रिया कराने पर हमें N A C L plus H two O का निर्माण होता है। पी एच स्केल क्या होता है? किसी विलयन में उपस्थित, किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल विकसित किया गया जिसे पीएच स्केल कहते हैं। एक किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक पीएच स्केल विकसित किया जिसे पीएच स्केल कहते हैं। इस स्केल में जीरो से लेकर चौदह तक अंक अंकित है। किसी विलयन में क्षारक प्रबलता दुर्बलता के साथ साथ उसके मान को बताता है। इस प्रकार सूचक सार्वत्रिक सूचक कह होता है यहाँ पे। जैसे यहाँ कुछ पॉइंटों को दिया गया है यहाँ पे। हाइड्रोनियम आयन, हाइड्रोनियम आयन सांद्रता जितनी अधिक होगी, हाइड्रोजन आयन यहाँ पे आयन होगा, ये हाइड्रोजन आयन है की सांद्रता जितनी अधिक होगी पीएच उतना ही कम होगा। किसी विलयन उदासीन विलयन का पीएच मान सात होगा। किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होगा? सात होगा। यदि पीएच स्केल में किसी विलयन का मान सात से कम है वो अम्लीय होगा, और सात के से कम होने पर एच प्लस आयन सांद्रता बढ़ती है तो उसमें अम्ल शक्ति क्या होगी? बढ़ जाएगी यहाँ पे। यदि किसी पीएच का मान अधिक होगा वह क्षार होगा। सात से अधिक होने पर यहाँ पे ओ एच की सांद्रता क्या होगी? बढ़ जाएगी यहाँ पे, और यहाँ पे क्षारक की शक्ति क्या होगी? बढ़ जाएगी। और प्रबल क्षारक, प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। जिस विलयन में अधिक संख्या में एच प्लस आयन उत्पन्न करने वाले को क्या कहेंगे? प्रबल अम्ल कहेंगे यहाँ पे। जिस विलयन में अधिक संख्या में एच प्लस आयन उत्पन्न करने वाले को क्या कहेंगे यहाँ पे? प्रबल अम्ल कहलाते हैं। दुर्बल अम्ल, जबकि कम एच प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल को दुर्बल अम्ल कहलाते हैं। जिस विलयन में ओ एच आयन अधिक संख्या में होते हैं उसे क्या कहेंगे? प्रबल क्षारक कहते हैं यहाँ पे। उसके बारे में यहाँ पे बताया गया पॉइंट टू पॉइंट। दुर्बल क्षारक क्या होते हैं यहाँ पे, इसको देख लेते हैं। जिस विलयन में ओ एच आई, ओ एच संख्या में होते हैं उसे उन्हें क्या कहेंगे? दुर्बल क्षारक कहते हैं। जैसे हमारे रक्त का पीएच मान कितना होता है यहाँ पे? सेवन पॉइंट फोर होता है। परास के बीच कार्य करता है और उसका औसत मान कितना हो जाता है? सेवन पॉइंट फोर हो जाता है। दुर्बल हमें हमारे रक्त का जो पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर होता है। यदि पीएच मान सेवन पॉइंट फोर फाइव अधिक हो जाता है तो ऐसी अवस्था में एल्कोलिस कहते हैं। यदि रक्त का पीएच मान सेवन पॉइंट थ्री फाइव कम, कम हो जाता है तो इसकी अवस्था में एसोडिस कहते हैं यहाँ पे। अब हमारे हमारे दैनिक जीवन में पीएच का महत्व क्या है इसके बारे में देख लेते हैं। important टॉपिक है रक्त और हमारा शरीर।
हमारे शरीर में सेवन पॉइंट सेवन पॉइंट से लेकर यहाँ पे seven point eight P H परास के बीच में कार्य करता है। जीवित प्राणी में केवल पीएच मान, पीएच परिसर ही जीवित रह सकते हैं। वर्षा के जल में पीएच मान कितना होता है? फाइव पॉइंट सिक्स से कम हो जाता है, वह अम्लीय वर्षा कहलाता है। यहाँ पे अम्लीय वर्षा की हानियाँ क्या है? अम्लीय वर्षा से जल, जल जब नदी में प्रवाहित होता है तो नदी के जल में पीएच का मान कम हो जाता है। ऐसी नदी में जली, जलीय जीवधारियों में उत्तरजीविता कठिन हो जाती है। जो उसमें जी, जीवधारियाँ हैं वहाँ पे रहने वाले, वहाँ क्या हो, उसमें ऑक्सीजन क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। वहाँ पे उन्हें सांस लेने में क्या हो जाएगी, दिक्कत हो जाएगी। मिट्टी की अम्लीयता कई बार किन्हीं कारणों से अथवा अम्लीय वर्षा के कारण मिट्टी का पीएच मान कम हो जाने से इस भूमि की अच्छी उपज नहीं मिलती, और क्योंकि चूँकि वो अच्छी उपज के लिए पौधे का एक विशिष्ट पीएच परास की आवश्यकता होती है। और मिट्टी में अम्लीय गुण बढ़ जाने के कारण पौधे को क्या होता है, नुकसान पहुंचाता है, जिससे फसल अच्छी नहीं होती। मिट्टी के पीएच परास को ठीक करने का उपाय, मिट्टी की अम्लीयता खत्म होने के लिए, मिट्टी की अम्लीयता को खत्म करने के लिए मिट्टी के चाक पाउडर या चूना मिलाया जाता है ताकि इसमें अम्लीयता खत्म होकर मिट्टी की प्राकृतिक प्रकृति क्षारीय बन जाए। यहाँ पे इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। अम्लीय माध्यम में भोजन पचाना, इसके पॉइंट में देख लेते हैं। पीएच के का महत्व हमारे आमाशय से उत्पन्न हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या सीएल से भी है। यह भी एक विशिष्ट पीएच उदार पेट को बिना हानि पहुंचाए भोजन के पाचन में सहायता करता है। सामान्यतः हमारे उदार का पीएच मान परास लगभग 1.5 से लेकर 3.5 के बीच कार्य करता है। इनमें भी निम्न दो स्थितियां हैं। पहला कौन सा, अल्प अम्लता। कुछ व्यक्तियों में H C L, H C L स्राव बहुत कम होता है, जिससे उनके भोजन नहीं पचता अथवा कम पचता है। ऐसी अवस्था में अल्प अम्लता जैसे अपच कहते हैं। ऐसे व्यक्ति को भोजन के साथ साथ अम्लीय पदार्थ जैसे नींबू सिरका लेना पड़ता है अथवा पाचक रस उत्पन्न करने वाले औषधियाँ लेना पड़ता है। यहाँ पे इस पॉइंट को बताया गया है। अति अम्लता क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। उदार में अत्यधिक अम्ल उत्पन्न होने की स्थिति में, में व्यक्ति उदार में दर्द एवं जलन के अनुभव करता है। इस दर्द के जलन को मुक्त होने के लिए एंटासिड लेना पड़ता है। यहाँ पे इसके बारे में यहाँ पे बताया गया। प्रति अम्ल की औषधि यहाँ पे इसके बारे में यहाँ बताया, आप लोग इसको देख लीजिएगा। और यहाँ पे क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है। यहाँ पे दंत क्षय, सामान्यतः मुंह में पीएच मान कितना होता है, 5.5 रहता है। इसका मान कितना फाइव पॉइंट फाइव से कम हो जाए तो दंत क्षय प्रारंभ हो जाता है। दांतों में दंत वल्क कैल्शियम फास्फेट का बना होता है, जो शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है। यह दांतों को बाहर से बचाव रख करता है। जब मुंह में पीएच मान कितना होता है, फाइव पॉइंट फाइव से कम हो जाता है तो यह क्या धीरे धीरे संचारित होने लगता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। मुंह का पीएच मान कम होने के कारण क्या है, इसके बारे में देख लेते हैं। मुंह का पीएच मान कम होने का कारण, जब हम भोजन या कोई मीठी चीज़ खाते हैं तो भोजन के पश्चात मुंह में अवशिष्ट शर्करा व खाद्य पदार्थ रह जाता है, जिस पर मुंह में उपस्थित बैक्टीरिया उसका निम्नीकरण करते हैं, उससे अम्ल, अम्ल, अम्ल उत्पन्न करते हैं। यह अम्ल इनेमल को नष्ट कर देता है, जो दंत क्षय का प्रमुख कारण बनता है। यहाँ पे इसके बारे में यहाँ पे बताया गया। दंत क्षय से बचाव क्या है, इसके बारे में देख लो। भोजन के बाद मुंह को साफ करने इसके बचाव किया जाता है। मुंह की सफाई के लिए क्षारकीय दंतमंजन का उपयोग करने से अम्ल की अधिक मात्रा में उदासीन किया जा सकता है, जिससे परिणाम स्वरूप दंत क्षय से रोका जा सकता है। क्लोर क्षार प्रक्रिया क्या है यहाँ पे, जब सोडियम क्लोराइड साधारण नमक से जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो यह वियोजित होकर sodium hydroxide chlorine gas hydrogen gas प्रदान करता है। इस प्रक्रिया को क्लोर क्षार प्रक्रिया कहते हैं। इस प्रक्रिया को रासायनिक समीकरण निम्न है, यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे सोडियम क्लोराइड का विद्युत अपघटन, सोडियम क्लोराइड का विद्युत अपघटन, जब सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन विद्युत विद्युत प्रवाहित की जाती है तो इनके एनोड से क्लोरीन गैस, कैथोड से हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करता है। हाइड्रोजन सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में इसके कैथोड के पास बनता है। क्लोर क्षार प्रक्रिया के उत्पाद यहाँ पे क्या है, sodium hydroxide, chlorine gas, hydrogen gas, यहाँ पे क्या है, क्लोर क्षार प्रक्रिया के उत्पाद है। यहाँ पे इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग क्या है, इसका उपयोग धातुओं की ग्रीस हटाने के लिए किया जाता है। साबुन और अपमार्जक बनाने में इसका किया जाता है। इसका उपयोग कागज़ बनाने में किया जाता है। इसका उपयोग कृत्रिम फाइबर बनाने में किया जाता है। इसके यहाँ पे पॉइंट है, यहाँ पे important है। क्लोरीन गैस का उपयोग, क्लोरीन गैस का उपयोग क्या है, क्लोरीन गैस का उपयोग जल की स्वच्छता के लिए किया जाता है। इसके पॉइंट यहाँ पे important पॉइंट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। स्विमिंग पूल में किया जाता है, पीवीसी और सीएफसी, सीएफ यहाँ पे कीटाणुनाशक के बनाने में किया जाता है। अब हाइड्रोजन गैस का उपयोग कहाँ पे होता है, इसको भी देख लेते हैं, कुछ important उपयोग भी है। इसका उपयोग ईंधन में किया जाता है। इसका उपयोग मार्गरीन बनाने में किया जाता है। इसका उपयोग खाद के लिए अमोनिया बनाने में किया जाता है। इसके यहाँ पे important उपयोग है। यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का उत्पादन, क्लोरीन और हाइड्रोजन क्लोर क्षार प्रक्रिया करके महत्वपूर्ण उत्पादन और जिनका उपयोग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उत्पादन में किया जाता है। और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का एक महत्वपूर्ण रसायन है जिसका उपयोग निम्न पदार्थों में उत्पादन में किया जाता है, जैसे दवाइयों के निर्माण में, सौंदर्य प्रसाधन प्रसाधन के निर्माण में, अमोनिया क्लोराइड के निर्माण में आदि, इस्पात की सफाई में इसका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे कुछ इसका important पॉइंट है। विरंजक चूर्ण का उत्पादन, इसका देख लेते हैं important.
क्लोर क्षार प्रक्रिया में प्राप्त क्लोरीन और, और सूखे बुझे हुए चूने की प्रक्रिया चूने की क्रिया से विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है। क्लोर क्षार प्रक्रिया से प्राप्त क्लोरीन और सूखे बुझे हुए चूने से की क्रिया से विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया को रासायनिक समीकरण कहते हैं। जैसे सी ओ एच का होल ट्वाइस प्लस यहाँ पे सी एल टू, यहाँ पे इसके साथ क्रिया कराएं हमें क्या मिलेगा, सी ओ एच का whole twice plus H two O मिलेगा। विरंजक चूर्ण का उपयोग वस्त्र उद्योग, सूती, लिनन, विरंजक के कागज़ की फैक्ट्रियों में, लकड़ी के मज्जा एवं लॉन्ड्री में साफ कपड़ों के विरंजक में किया जाता है। यहाँ पे इसके बारे में हम बताया गया। कई रासायनिक उद्योगों में उप उपचायक के रूप में एवं पीने वाले पीने वाले जल के जीवाणुओं को मुक्त करने में रोगाणुनाशक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। इसके बारे में यहाँ पे बताया गया। बेकिंग साउड बेकिंग सोडा का उत्पादन, बेकिंग सोडा का उत्पादन, इस यौगिक का रासायनिक नाम sodium hydrogen carbonate N A S C O three. कच्चे पदार्थों में सोडियम क्लोराइड का उपयोग करके इसका निर्माण किया जाता है। इसका रासायनिक समीकरण निम्न है, जैसे N A C L plus H two O plus यहाँ पे सी ओ टू, यहाँ अमोनिया सत्क्रिया कराने में हमें क्या मिलेगा, N H four C L N H C O three, यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के रूप में प्राप्त हो गए। यहाँ पे इस प्रक्रिया के दो महत्वपूर्ण उत्पाद हैं, यहाँ पे अमोनिया क्लोराइड और बेकिंग सोडा यहाँ पे इसके मुख्य उत्पाद हैं। यहाँ पे बेकिंग सोडा का उपयोग कहाँ पे है इसको देख लेते हैं। सोडा का उपयोग आमतौर पर रसोइयों के स्वादिष्ट खस्ता पकौड़े बनाने के लिए किया जाता है। कभी-कभी इसका उपयोग खाने शीघ्रता से पकाने के लिए भी किया जाता है। इसका उपयोग तीसरा पॉइंट में यहाँ पे यह एक दुर्बल क्षारक भी है। इसका उपयोग कई बार अति अम्लता की स्थिति में की जाती है और यह क्या है, एंटासिड का संगठक भी है। चौथे पॉइंट में बताया गया इसका उपयोग सोडा अम्ल अग्निशामक में भी किया जाता है। इसका उपयोग बेकिंग पाउडर बनाने में किया जाता है और खाना पकाते समय इसे गर्म किया जाता है। निम्न अपक्रिया होती है, जैसे यहाँ पे सोडियम बाइकार्बोनेट यानी एच सी ओ थ्री को जब यहाँ पे गर्म किया जाता है हमें क्या प्राप्त होगा, N A two C O three plus H two O plus carbon dioxide. Baking powder का निर्माण कैसा होता है इसको भी देख लेते हैं। बेकिंग सोडा का टार्टेरिक अम्ल जैसा मंद खाद्य अम्ल से के मिश्रण से बेकिंग पाउडर का निर्माण होता है। जब बेकिंग पाउडर को जल में मिलाकर गर्म किया जाता है तो यह कार्बन डाइऑक्साइड जल और अम्ल का सोडियम लवण प्रदान करता है, जिस जिसकी निम्न अभिक्रिया होती है। जैसे यहाँ पे N A S C O three plus H यहाँ पे क्रिया कराने हमें कार्बन डाइऑक्साइड जल अम्ल का सोडियम लवण से अपक्रिया कर अपक्रिया से कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है, जो ब्रेड या केक को फुलाने में, स्पोजी बनाने में क्या होता है, यहाँ मुलायम होता है। ये कुछ यहाँ पे अम्ल और क्षार के important पॉइंट है। यहाँ पे आप लोग यदि यूपी बोर्ड के एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, यदि आपके पास अभी नोट्स नहीं है, सिलेबस नहीं है, यदि आप लोग 90 प्लस को टारगेट कर रहे हैं, आप लोग हमारे क्लास में जरूर ज्वाइन कर दिएगा। DK Maurya Classes पर शाम को सात बजे से लेकर आठ, आठ बजे तक कंटिन्यू क्लास चलता है आप लोगों को डेली शाम को सात बजे से लेकर आठ बजे तक। यदि आप लोग ऐसे ही नोट्स आप लोग को चाहिए, आप लोग डेली हमारे क्लास में ज्वाइन करिए, आप लोगों को नोट्स भी मिल जाएगा। आप लोग यदि सिलेबस नहीं है, सिलेबस मिल जाएगा, मॉडल पेपर नहीं है मिल जाएगा। आप लोग को मतलब यहाँ पर कैसे लिखने का तरीका है बोर्ड एग्जाम में, आप लोगों को सारे डाउट को वहाँ पे क्लियर कर देंगे।
आप लोग हमारे सेशन को जरूर ज्वाइन करिए शाम को सात बजे से लेकर आठ बजे तक। हम अपने वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। थैंक यू, जय हिंद।